दोस्तो नमस्कार आज के हमारे इस वीडियो में मैं आपको जानकरी देने वाला हूँ कि आपको अपनी गाए बेंस को रातरी के समय खाना देना चाहिए या नहीं देना चाहिए यही समश्या हमारे सामने प्रस्तुत की है हमारे प्रेम सुक चोदरी जी ने जो कि हमारे regular viewer और subscriber है इन्होंने पूछा है पसु रात को खाना देना चाहिए या नहीं देना चाहिए तो देखिए चोदरी जी जहां तक हो सके आप रातरी कालें फीडिंग ना ही कराएं तो बहुत अच्छा रहेगा पसु के पेट को क्योंकि यह होता है ruminants ruminants मतलब होता है जुगाली करने वाले जानवर अगर ये जुगाली करने वाले जानवर अगर 8-10 घंटे जुगाली नहीं करते है तो भोजन का सही तरीके से पाचन नहीं कर पाएंगे और दिन के समय अगर मैं आपको विशेश बात बताऊं तो ये दिन के समय प्रॉपर रूप से जुगाली नहीं करते हैं चाहे वो इस्ट्रेस मान लो या इनका ध्यान बटकना मान लो कुछ भी मान लीजिए दिन के समय ये जुगाली कम करते हैं रातरी के समय अच्छी जुगाली करते हैं तो रातरी का समय इनके लिए जुगाली के लिए छोड़ दे क्योंकि कोई भी पसू अगर 10 गंटे कम से कम जुगाली नहीं करेगा 8 गंटे तो करनी चाहिए तो उसकी जो पाचन क्रिया है वो डिश्टाब हो जाएगी उसके पेट के जो माइक्रो फ्लोरा है जो की बोजन को पसाने का काम करते हैं वो डिश्टाब हो जाएगा इसलिए आप ध्यान रखें कि रातरी कालें फीडिंग जहां तक हो सके देखिए कहीं पर किसी की प्रॉब्लम्स होती है वो बात अलग है अगर किसी की प्रॉब्लम्स है तो वो बात अलग है लेकिन अगर कोई प्रॉब्लम्स नहीं है तो आप प्लीज रातरी कालें फीडिंग ना कराए पसों का वो रेश्टिंग टाइम होता है और उस समय वो जुगाली कर रहे हैं तो उन्हें जुगाली करने दें खाना ना ही दे तो अच्छा है